नमस्कार प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम मलाई tofu बनाना सीखेंगे। tofu के बारे में हमारे इंडिया में बहुत कम लोग जानते हैं। tofu सोयाबीन का पनीर होता है। इसमें दूध वाले पनीर से कैलोरी की मात्रा बहुत कम होती है और इसमें प्रोटीन की मात्रा भरपूर पाई जाती है। तो आइए अब हम मलाई tofu बनाना शुरू करते हैं।
tofu की सब्जी बनाने के लिए हम 200 ग्राम tofu का इस्तेमाल कर रहे हैं। tofu को हम फ्रिज से निकाल के गर्म पानी में नमक डाल के थोड़ा सा 3 से 5 मिनट उबाल लिए हैं। अब हम इसकी सब्जी बनाएंगे। tofu की सब्जी बनाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे 2 या 3 हरी कटी मिर्च, 10 से 12 करी पत्ते, अदरक लहसुन का पेस्ट, 2 मीडियम साइज के टमाटर और 2 मीडियम साइज के प्याज। और भी सामग्री है जो कि हम सब्जी बनाते बनाते मसाला आपको बताएंगे। आज सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे। इसमें हम 2-3 चम्मच तेल डालेंगे। इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे। अब हम इसमें जीरा डालेंगे। जीरा जब हल्का फ्राई हो जाए, जब जीरे में चटक आने लगे, तब हम दूसरी सामग्री डालना शुरू करेंगे। जीरा आप देख सकते हैं चटक चुका है। अब हम इसमें करी पत्ता डाल देंगे, हरी मिर्च डालेंगे। इसमें अब हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब हम इसे प्याज डालेंगे। प्याज को हम आधी जब सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसको, प्याज हमारा अभी फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें मसाला डालेंगे। छोटी 1/4 चम्मच काली मिर्च, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1/4 टीस्पून गरम मसाला, आधी टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। सबको रख के चला देंगे। थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे ताकि मसाला हमारा मिल जाए। पानी डाल के हम इसमें थोड़ा नमक डाल देंगे, नमक स्वाद अनुसार। इसमें टमाटर डालेंगे और इसको चला के मीडियम आंच पे, मीडियम फ्लेम पे इसको हम 1 मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे ताकि हमारा सारा मसाला, टमाटर, प्याज सब मिल जाए। अब हम इसे वापस हटा के देख लेंगे। देख सकते हैं हमारा मसाला बिल्कुल तैयार हो चुका है। तेल मसाले से अलग हो गया है। हमें पता चलता है जब मसाले से तेल अलग हो जाता है तो कि मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे।
अगर आप इसमें मलाई डालना चाहें तो डाल सकते हैं। अगर आपके पास मार्केट का मलाई नहीं है तो आप घर में जो दूध उबालती हैं वो थोड़ा सा दूध और उसी का मलाई डाल दें, आपको बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा, मार्केट जैसा स्वाद मिलेगा। थोड़ा सा दूध डालेंगे। देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा हो गया। अब ये जैसे इसमें उबाल आ जाएगा हम इसमें tofu डाल देंगे। मसाले में उबाल आ चुका है, अब हम इसमें tofu डाल देंगे। आप चाहे तो इसको छोटा टुकड़ा भी कर सकते हैं, हम ऐसे ही डाल रहे हैं, छोटे टुकड़ा करके भी आप डाल सकते हैं। सारे tofu को इसमें डाल दें। इसको बंद करके इसमें 2 सीटी लगा दें, बस आपका tofu तैयार है। आप देख सकते हैं इसमें सीटी आ चुका है। अब हम इसे बंद कर देंगे और 5 मिनट के बाद इसे खोल के फिर हम चेक करेंगे। कुकर का गैस निकल चुका है, अब हम इसे खोल देंगे। देख सकते हैं इसको तो बिल्कुल गल चुका है, पक चुका है। दोबारा गैस को ऑन करेंगे। देखिए मसाला बिल्कुल गल चुका है, प्याज टमाटर। अब हम इसमें घर के दूध का मलाई डालेंगे और इसे 1 मिनट मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। अब हमारा tofu का सब्जी बिल्कुल तैयार हो चुका है। देखिए कितना टेस्टी दिख रहा है ये। अब हम गैस बंद करेंगे और इसको निकालेंगे। tofu का सब्जी बहुत मज़ेदार बन चुका है। आप चाहे तो इसे हरी धनिया पत्ता से गार्निश कर सकती हैं और इसे पराठा और रोटी के साथ खाएं। बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही पौष्टिक सब्जी तैयार है।
तो ये था मलाई tofu. अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।